दोस्तों, आज मैं आपको एक hammer drill machine का अनबॉक्सिंग और रिव्यू करके दिखाने वाला हूं। तो ये देखिए, मैंने इसे Flipkart से मंगवाया है। तो चलिए इसे फटाफट अनबॉक्सिंग करता हूं, उसके बाद आपको दिखाता हूं कि इसमें कौन-कौन सा सामान मुझे मिला है। दोस्तों, अगर आप भी ये वाला rotary hammer drill machine purchase करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पर आप क्लिक करके ये वाला जो है कि rotary hammer drill machine का परचेज कर सकते हैं। देखिए कितना बेहतरीन पैकिंग के साथ इस hammer drill machine को भेजा गया है। अब मैं इसे पलट कर आपको दिखाता हूं। तो देखिए इस तरफ में भी जैसा उधर बना हुआ है वैसा ही इधर बना हुआ है। अब मैं क्या करता हूं, ये जो प्लास्टिक का रेपर इस पर चढ़ा हुआ है इसे मैं फटाफट निकाल लेता हूं। निकालने के बाद आपको दिखाता हूं। देखिए यहाँ पर एक कैरी केस मिल जाता है, मैं इसे निकालता हूं। तो देखिए इसे आप सूटकेस भी बोल सकते हैं या अटैची भी बोल सकते हैं, जो भी बोलिए। इसमें जो है कि WONDERCUT का जो है कि hammer drill machine है। मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है WONDERCUT. तो इसी कंपनी का hammer drill machine इसके अंदर है। तो मैं निकाल कर दिखाता हूँ कि इसमें hammer drill machine के साथ क्या-क्या मुझे मिला है। तो इस तरह से मैं इसे खोल लेता हूँ, खोल कर आपको दिखाता हूँ कि hammer drill के साथ और क्या-क्या मुझे मिला है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले मुझे यूज़र मैनुअल मिल जाता है। यहाँ पर देखिए यूज़र मैनुअल क्या होता है ये तो आप अच्छी तरह से जानते हैं। तो चलिए मैं थोड़ा सा खोल कर इसे दिखा ही देता हूँ कि ये किस तरह का है। देख लीजिए इस तरह का है। तो चलिए इसे मैं इसी में रख देता हूँ और इसे मैं साइड करके रख देता हूँ। अब देखिए इसमें ये जो hammer drill machine है इसे मैं बाहर निकालता हूँ। देखिए ये है hammer drill machine. तो ऐसे मैंने निकाल लिया और इसे मैं एक काम करता हूँ, इसे अभी मैं इधर रख देता हूँ इस तरह। और यहाँ पर देखिए ये है डेप्थ रूलर, ये लोहे का है, ये सबसे अच्छी बात है। मैंने और भी Drill machine में देखे हैं वो प्लास्टिक का होता है जो उतना मज़ेदार नहीं होता, वो टूटने का डर रहता है। ये लोहे का है और वेट भी इसमें अच्छा है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और यहाँ पर देखिए ये पांच बिट मिलता है अलग-अलग तरह का। देखिए इसमें ये जो है कि छः नंबर का drill bit है, तो इसे मैं इधर रख देता हूँ।
और आपको दिखाता हूँ, देखिए इसमें जो है कि chisel bit है, ये जो है कि पॉइंटेड वाला chisel bit है। और मैं आपको दिखाता हूँ और कौन सा बीट है। ये देखिए, ये भी chisel bit है, लेकिन ये फ्लैट वाला है। और इसमें दो और बीट है, ये दोनों drill bit ही है। ये आठ नंबर का बीट है, तो इसे भी मैं इधर रख देता हूँ और इसमें देखता हूँ कितने नंबर का बीट है। तो ये दस नंबर का बीट है। तो ये तीन drill bit है और दो chisel bit है, जिसमें एक पॉइंटेड वाला है और एक फ्लैट वाला है। अब आप इसका जो केबल है, यानी कि जो लाइन वाला वायर है, ये देखिए ये काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का है और ये टू पिन प्लग में मिलता है, इसलिए और भी अच्छी बात है, इसे आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से ये जो वायर बांधा हुआ है इसे मैं खोल लेता हूँ, यहाँ से काट लेता हूँ इस तरह से। देखिए ये कट गया और इसकी जो लंबाई है वो दो मीटर की है। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है ये 1600 वाट का hammer drill machine है। इसका चक जो है 26 एम एम का है और इसका आरपीएम है ग्यारह सौ, ग्यारह सौ इसका आरपीएम है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। अब आप यहाँ पर देखिए, ये जो हैंडल है इसे इस तरह से घुमाकर खोल दीजिए। खोलने के बाद आप इसे जिधर चाहिए उधर घुमा सकते हैं, इस तरह से गोल जिधर घुमाकर उधर आप इस हैंडल को टाइट कर सकते हैं। देखिए मैं नीचे की तरफ इसे टाइट कर देता हूँ तो इस तरह से ये यहाँ पर टाइट हो जाता है। ये हमारा नीचे की तरफ हैंडल तैयार हो गया। अब मैं इसे फिर से खोल देता हूँ। खोल कर मैं इसे देखिए सीधा करके इस तरह से टाइट कर दूंगा तो यहाँ पर ये हमारा हैंडल टाइट हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। अब मैं डेप्थ रूलर को सेट करने के लिए आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पर इसे आपको दबा देना नीचे की तरफ, दबाने के बाद इसे इसके अंदर इस तरह से डाल देना है। उसके बाद आपको जितना आगे पीछे करना हो इसे कर सकते हैं अपने हिसाब से सेटिंग करने के लिए, जितना आपको छेद करना हो उसके हिसाब से आप नाप लेकर इसे आगे पीछे करके सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसे सेट किया जाता है, ठीक है। अब इसमें बीट किस तरह से लगेगा वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए जैसे ये बीट मैंने ले लिया और इसके अंदर इस तरह से डाल के थोड़ा सा इसे हिलाना है और नीचे की तरफ दबा देना है, तो देखिए ये लग गया। तो इस तरह से बीट यहाँ पर लग जाता है, किसी चाबी का ज़रूरत नहीं पड़ता, इस तरह से आराम से लग जाता है। जब खोलना हो तो देखिए यहाँ पर ये वाला है ना, इसे नीचे की तरफ दबाना है। देखिए मैं नीचे की तरफ दबाता हूँ और इसे ऊपर की तरफ खींच लेना, तो ये निकल जाता है।
अब मैं आपको एक काम करता हूँ, chisel bit जो ये पॉइंटेड वाला इसे मैं इसमें डाल के दिखाता हूँ। तो इसे नीचे की तरफ दबाता हूँ तो देखिए ये चला गया, ये देखिए बिट इसमें लग गया। अब अगर इसे निकालना होगा तो मैं इसे देखिए यहाँ पर इसे नीचे की तरफ दबा दूंगा इस तरह से और इसे उठा लूँगा तो ये निकल जाता है। तो इस तरह से बिट लगता है इसमें। अब मैं इसमें लाइन देता हूँ और इसे चलाकर आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसे drill वाला मोड पर सेट कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर drill मोड है, यानी कि इस स्विच को मैं drill मोड पर सेट कर लिया। तो यहाँ पर drill वाला काम करेगा। तो ये काफ़ी वज़नदार है। देखिए ये ट्रिगर है, ट्रिगर को दबाना है। ये जो है Drill machine काफ़ी वज़नदार है। तो मैं ट्रिगर दबाऊंगा तो ये घूमने लगेगा। अब मैं इसके मोड को चेंज कर देता हूँ, यानी कि स्विच को यहाँ पर कर देता हूँ। इस रेड वाला बटन को नीचे की तरफ दबा कर रखना है और इसे इस तरह से घुमा देना है। तो ये यहाँ पर जो है ना drill का भी काम करेगा और hammer का भी काम करेगा। यहाँ पर जो है कि एक वाइब्रेशन होने लगेगा और साथ में जो है ड्रिलिंग का भी काम करेगा, घूमेगा भी। अगर इस ट्रिगर को कम दबाएंगे तो धीरे घूमेगा और अधिक दबाएंगे तो ये तेज घूमेगा। मैं आपको दिखाता हूँ।
हल्का घुमाते हल्का घूमता है और इस
अब मैं इसे पूरा दबाता हूँ। अब मैं इसके मोड को चेंज करता हूँ, इस स्विच को मैं यहाँ पर कर देता हूँ। अब देखिए क्या होता है,
इसमें भी क्या है कि
वाइब्रेट हो रहा है, घूम नहीं रहा है, ये सिर्फ जो है कि hammer का काम कर रहा है। अब देखिए मैं इस स्विच को ये drill वाला मोड पर कर देता हूँ। अगर मान लेते आप चाहते हैं कि लगातार हमारा drill चलता रहे, मुझे ये ट्रिगर दबाना ना पड़े, तो मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। यहाँ पर जो ये स्विच है इसे देखिए ऐसे दबाना नहीं है, पहले आपको जो है ना ट्रिगर दबाना, ट्रिगर दबाने के बाद इस स्विच को दबाना। देखिए इस तरीके से।
एक बार फिर अभी
अब आप यहाँ पर देखिए इसमें पंखा लगा हुआ है जो गर्म हवा को बाहर की तरफ निकाल देता है। अब आप यहाँ पर जो ये स्विच देख रहे हैं इसे मैं ऊपर की तरफ कर देता हूँ तो देखिए क्या होता है। मैं इसे घुमाता हूँ और आप देखिए।
ये अभी इस तरफ घूम रहा था और जब मैं इस स्विच को नीचे कर दूंगा, देखिए इस तरह से तरीके से, तो ये इस तरफ घूमने लगेगा। मैं आपको घुमा कर दिखाता हूँ। ये दोनों तरफ से घूमता है, उल्टा और सीधा दोनों तरफ से घूमता है, तो ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। अब मैं क्या करता हूँ, इसे जो है कि drill वाला मोड पर सेट कर देता हूँ इस तरीके से। देखिए drill वाला मोड है। अब मैं यहाँ दीवार में छेद करके आपको दिखाता हूँ। तो चलिए यहाँ पर छेद करते हैं, ठीक है, और आपको दिखाते हैं छेद करके। अब देखिए ये जो स्विच है इसे मैं ऊपर के तरफ कर देता हूँ तो ये उल्टा घूमने लगेगा। उल्टा घूमने का फ़ायदा ये हुआ कि जो दीवार में बिट अंदर के तरफ गया था उसे निकालने में आसानी हो गया। उल्टा घुमा तो ये तुरंत बाहर निकल के आ गया। अब मैं क्या करता हूँ, इसे देखिए यहाँ hammer और drill जो दोनों एक साथ होता है इसमें सेट कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पर जो है कि छेद करके आपको दिखाता हूँ। देखिए अब मैं इसके स्विच को ऊपर करके इसे उल्टा घुमा लेता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, ये जो drill bit है ना इसे मैं बाहर निकाल लेता हूँ और ये जो hammer वाला मोड है इस पर मैं इस स्विच को सेट कर देता हूँ। और यहाँ पर मैं जो दो chisel bit दिया गया है, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये दोनों बिट, इन दोनों बिट को मैं यहाँ पर लगा कर आपको दिखाता हूँ। तो चलिए दिखाता हूँ। ये अभी hammer मोड पर है इसलिए ये अभी घूमेगा नहीं, सिर्फ वाइब्रेट करेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए अब ज़रा तोड़ फोड़ हो जाए। अब मैं इसे लगाने के बाद आपको तोड़ फोड़ करके दिखाता हूँ।
हैमरिंग
दोस्तों ये WONDERCUT का काफ़ी बेहतरीन rotary hammer drill machine है।